नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube चैनल tiwari jyoti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सपने में हरा नींबू देखने का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, आप सभी जानते ही होंगे कि नींबू दो प्रकार के होते हैं, एक तो कच्चे और दूसरा पका। दोस्तों, कच्चा नींबू हरा कलर का होता है और पका नींबू पीला कलर का होता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सपने में कच्चा नींबू यानी कि हरा कलर का नींबू सपने में देखने का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष के अनुसार सपने में हरा नींबू देखने का मतलब जानने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि नीचे लाल कलर के बटन को क्लिक करके आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सदस्यता ले लें तथा घंटी को दबाना ना भूलें। और दोस्तों, हमारी पूरी वीडियो अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि जब तक आप हमारी पूरी वीडियो नहीं देखेंगे तब तक आपको सपनों के बारे में पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष के अनुसार सपनों को चार भागों में बांटा गया है। तो दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि सपनों को चार भागों में किस प्रकार से बांटा गया है। तो दोस्तों, पहला, 12 से 3 बजे के बीच देखे जाने वाले सपनों का फल एक साल में प्राप्त होता है। दूसरा, 3 से 5 बजे के बीच देखे जाने वाले सपनों का फल छः महीने में प्राप्त होता है। तीसरा, 5 से 6 बजे के बीच देखे जाने वाले सपनों का फल एक महीने में प्राप्त होता है। चौथा, सूर्योदय के बाद देखे जाने वाले सपनों का फल एक सप्ताह में प्राप्त होता है। तो दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि सपने में हरा नींबू देखने का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष के अनुसार सपने में हरा नींबू देखना यह एक शुभ सपना है। यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आपको सुख शांति की प्राप्ति होगी, आपके परिवार में खुशियाँ आएंगी। तो दोस्तों, अगर यही सपना कोई स्त्री देखती तो उसके लिए भी बहुत ही शुभ सपना है, उसके परिवार में सुख शांति का वास होगा और उसके परिवार में खुशहालियाँ आएंगी। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसे शुभ फल देने वाले सपने बार-बार दिखाई देते हैं तो आप अपने परिवार व अपने मित्रजनों में ऐसे शुभ फल देने वाले सपनों के बारे में बिल्कुल ना बताएं। अगर दोस्तों ऐसे शुभ फल देने वाले सपनों के बारे में आप अपने परिवार व अपने मित्रजनों में बता देते हैं तो दोस्तों आपने जो सपना देखा है उसका फल आपको नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों, आप अपने परिवार व अपने मित्रजनों में शुभ फल देने वाले सपनों के बारे में बिल्कुल ना बताएं। और दोस्तों, सुबह उठकर स्नान करके आप अपने इष्ट देव यानी कि आप जिस भगवान की पूजा करते हैं उनसे हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी चाहिए कि हे प्रभु, जो सपना हमने देखा है उस सपने का हमें पूरा फल प्राप्त हो। दोस्तों, ऐसा करने से आपने जो सपना देखा है उस सपने का आपको पूरा फल प्राप्त होगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।